सम्मा वायामो आठ अंगों का जो मार्ग है आठ अंगिक मार्ग उसमें जो चौथा स्टैप है जो चौथी सीड़ी है चौथा लेबल है वो है सम्मा वायामो यानि कि जो वायाम है वो आपने सम्मा करना है सही तरीके से करना है सम्मे करना है अब ये जो वायामो है वो क्या है दरसल वायामो का मतलब होता है संस्काइद भासा में वैयायाम यानि exercise यानि कसरत यानि की महनत यानि महनत, कसरत, वायामो, वैयाम या exercise ये आपने सम्मा करनी है, राइट करनी है, अच्छी करनी है, ठीक करनी है, बढ़िया करनी है ततागत, बुद्ध, भगवान, बुद्ध बता रहे हैं चौथे नमबर पे जो कि आपको सुखी रहने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है और जिसके बिना आप सुखी नहीं रह सकते आपकी दुख नहीं चाह सकते क्योंकि जो आठंगों का मार्ग है वो दुनिया में आज भी उतना ही महतु रखता है उतना ही वेलू रखता है उतना ही सर्टिफाइड है जितना कि आज से 25 साल पहले जब भगवान बुद्ध ने इसको खोजा और इसको लोगों को बताया दो तरह के वायाम होते हैं वैयाम होते हैं exercise होती है एक होती है साररे की यानि body की यानि काया की सरीर की और दूसरी होती है मानसिक, चैसिक या mental या mind तो यहाँ आप से जो सरीर की, काया की या body की exercise है डंड मानने के लिए या डंड पिलने के लिए नहीं कह रहे है नहीं आपको weight उठाना है नहीं आपको gym में जाना है दरसल ये जो exercise करनी है ये आपको करनी है मानसिक और mind ही और ये आपके सरीर के अंदर चलती है तो मन की exercise कैसी होती है क्योंकि मन की exercise को तो भगवान बुद्रहीं इजाद किया उन्होंने ही सबसे पहले बताया और मन की exercise जो कर लेता है फिर उसको सरीर की exercise करे ना करे कोई फरक पड़ता नहीं है सरीर की exercise अगर आप करोगे तो आपको मन की exercise अगर नहीं करोगे तो सरीर की exercise का कसरत का लाव उतना नहीं मिलेगा मसल्स मोटी मोटी जरूब बन जाएंगी मगर वो सब बेकार होंगी जल्दी ही खतम हो जाएंगी मगर यदि आप मानसिक और चैटसिक या माइंड के एक्साइज करेंगे तो मसल्स आपकी होना हो आपके सरी में ताकत उतनी ही रही तो इसमें सबसे पहले जो वो ये कहते हैं वो कहते हैं कि कोई भी सरीर के अंदर जो खराबी है वो पैदा नहीं होने देनी है यानि कि खराबी आपकी जो भी है वो पैदा नहीं होनी है एकुसल कम यानि जो एकुसल है या जो बुरा काम है या जो bad thing है या जो bad चीजे है आपके मन के अंदर वो उत्पनी नहीं होने देनी है, जनलेटी नहीं होने देनी है, पैदा ही नहीं होने देनी है, बनने ही नहीं देनी है, यानि बनने से पहले ही वो खतम कर देनी है, तो आपने जब पैदा ही नहीं होने देंगे, तो चोरी करने का मन किया, तो मन में ही मताने दो कि चोरी नहीं करनी है, तो थोड़ा सा इसको ध्यान रखो, तो इसको बोलते हैं संयत रहना, या संवत रहना, या संयम में रहना, या एक तरह से पूरी जो पेसेंस है उसके साथ में रहना, या इसको कह सकते हैं सबर के साथ रहना, आली के अंदर जो ये सब्द है वो है असल सब्द जो है वो है सम्वर या सम्वुत सम्वर या सम्वुत को संयत बोलते हैं और एक सब्द आता है जो सम्वर से बनता है बाद में संयत तो सम्वर है या सम्वुत है या संयम है या संयत है या अगर अंग्रेजी में कहें तो रेस्ट्रेंट है तो रेस्ट्रेंट हो तो ये सारे के सारे जितने भी सब है इसका मतलब है कि आपने हर समय बलकुल कंट्रोल में रहना है संयत में रहना है आपका बहुत ज़ादा किसी पाप करम करने का मन कर रहा है तो मन ही नहीं होने देना आपको सहिएत में रखना है नहीं करना है आमें नहीं करना है बात खतम हो गई इस तरह से आपको ऐ कुसल कम को मन में उत्पन ही नहीं होने देना है आने ही नहीं देना है ये इसका पहला नियम है पहला गुण है दूसरा है कि जो आचुके हैं उनका क्या करेंगे यानि कि जो आपके सरीर में आचुके हैं पाप करम जो बुराई आचुकी हैं जो खराब चीज़े आचुकी हैं उनका क्या करेंगे तो दूसरा नियम कहता है रिमूबल यानि कि पहार करना है प्रहाना बोलते हैं वैसे संस्काइड्पाज़ा में पहाड़ पाली के अंदर है इसका मतलने रिमुबल करना है नी मल करना है यानि जो मल है उसको हटाना है धोना है तो जतना पुराना पाप कर्म आ चुका है जतनी गंदगी है जो बेड थिंग है मन के अंदर है उनको खतम करना है उनको तो ये exercise करनी है ये वयाम करना है कि एक तो आपने बुराईयों को आने ही नहीं देना है और जो बुराईयां पहले से हैं उनको धोना है उनको हटाना है उनको धीदरे छे करना है खे करना है खतम करना है उनको तो तीसरा क्या है तीसरा है भावना भावना या योग अभ्यास या योगा अभियस या चिंतन विकास या कल्टिविशन आउफ गुड डीट यानि कि जो remaining है जो आपकी अच्छाईया बचे हैं अब आपने क्या किया जो बराईया है वो आने नहीं अब आपके अच्छी पुड़ने वाले चीज़े बची हुई है पाप वाले आपने रिमूब कर दी है और पाप को आना बंद कर दिया है तो जो बचा है उसकी आपने अच्छी तरह से अब उसको बढ़ाना है उसको कल्टिवेट करना है उसको जो आपकी अच्छाई हैं, जैसे आपकी अच्छाई है कि आपको पुढ़ने का काम करेंगे, किसी की मदद करेंगे, तो बढ़ाना है तो ये चीज़ें आपको बढ़ानी है तो इसको बोलते हैं, cultivation of good deeds या भावना या योग अभ्यास योग माने जोड़ना होतार अभ्यास माने पैक्टिस यानि अच्छी पैक्टिस को जोड़ना और चौथा आता है अनुरक्षन, देखभाल, maintenance या addition यानि कि आपने बुराईयों को आना का जो रास्ता था बंद कर दिया कहता आप हम कोई बुराईय नहीं आने देंगे और जो बुराईय थी आपने दूसरे step में वो निकाल दी और जो अच्छाई या बच्छी थी वो आपने ग्रोकरी पैदा की उनको बढ़ाना सुरू किया तो अब चौथा step क्या है चौथा exercise है चौथी जो पसरत है वो यह है कि जो अच्छी चीज आपके मन में नहीं है ऐसे क्या अच्छी चीज नहीं है आप जैसे जो जो से कड़वा बोलते हैं तो आपने कड़वा बोलना बंद कर दिया किसी की मदद करना सुरू कर दिया अगर नहीं करते हैं तो जो good deeds हैं, जो अच्छी चीज चीज हैं जो आपके mind में नहीं है जो आपके बई खाते में नहीं है उनको बढ़ाना है उनको पैदा करना है उनको अच्छी तरह से grow करना है ये चार काम की exercise आपने करनी है ताप जो करम है वो सारे सारे बंद करने है जो है वो खतम करने है जो अच्छे करम बचे है वो बड़े करने है और जो अच्छे करम नहीं है वो आपने पैदा करने है उनको कल्टिवेट करना है उनकी खेती करनी है उनको उपचाना है ये है मन की एक्ससाइज इस तरह से आपने सम्मा वायामो या सम्मयक वायाम या अच्छी तरह से जो एक्ससाइज है वो आपने मन की करनी है धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सकत हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैट्रियल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं, उसका वीडियो ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें टीम 22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तमाल कर सकते हैं ये हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगी हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान धम को देना सभी देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं दान देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहिक बने धम आपको खुब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे यह दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद सरेन गच्छामी संघं सरेन गच्छामी संघंध्युद्ध्ध्ध्ध्युद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध बूत्ययों पी संगों सेशो गच्छाम। बूत्ययों पी संगों सेशो गच्छाम। ततियम् पी गुलतंग सर्मं कच्छामी ततियम् पी धंबम्मर सर्मं कच्छामी तथियंपी नमंग सर्नं गच्छामू तथियंपी संधु शेनू गच्छामू